आज के वीडियो के हम शब्द पढ़ते हैं पहले। अब करपट्टिका रोटी फुल्का, तक्रम छाछ, छाछ या लस्सी, कुंडलिनी जलेबी, जलेबी ऐसी कुंडली की तरह होती है तो जलेबी, दधि दही, क्वथिका कढ़ी, व्यंजनम सब्जी भाजी तरकारी, कुछ भी कह सकते हैं। ग्रहामि लेता हूँ मतलब ग्रहण करता हूँ, तो उससे बनाए ग्रहामि। ग्रहासी तुम लेते हो या तू लेता है। ग्रहाति वह लेता है। दैवम भाग्य, नवनीतम मक्खन, घृतम घी, दुग्धम दूध, सूपम दाल, ग्रहाम ले मतलब ग्रहण कर, बद बोल कहे, लिख लिख, दुर्दैवम दुर्भाग्य या आफत। तो हम इन शब्दों को अच्छे से याद करेंगे और उसके बाद अब इनसे हम वाक्य बनाएंगे। तो ये रहे वाक्य। मह्यम इदानीम एव करपट्टिका देहि। मह्यम मतलब मुझे, इदानीम अभी, एव मतलब ही, मुझे अभी ही, करपट्टिका जलेबी देहि दे, मुझे अभी ही जलेबी दे। त्वं प्रातः तक्रम पिबसि किम। त्वं तुम, प्रातः सुबह सुबह, तक्रम मतलब छाछ या लस्सी, पिबसि पीते हो, किम क्या, तुम सुबह सुबह छाछ पीते हो क्या। सा प्रातः कुंडलिनी कुंडलिनीं भक्ष्यसि। वह प्रातः, सा वह प्रातः सुबह, कुंडलिनी जलेबी भक्ष्यति खाता है, वह सुबह जलेबी खाता है। मयम क्वथिका ददासि किम। मयम मुझे, क्वथिका कड़ी, ददासि देता है, किम क्या, मुझे कड़ी देता है क्या। सा भक्षणार्थ व्यंजनम इच्छति। सा वह भक्षणार्थ मतलब खाने के लिए, भक्षण करने के लिए, खाने के लिए, व्यंजनम सब्जी, इच्छति चाहता है, वह खाने के लिए सब्जी चाहता है। एतत् नवनीतम ग्रहाम। एतत् यह, नवनीतम मक्खन, ग्रहाम लो ग्रहण करो या लो, यह मक्खन लो या यह मक्खन ग्रहण करो। घृतम तत्र किमर्थम नयसि। घृतम घी, तत्र वहाँ, किमर्थम किस लिए, नयसि ले जाना, घी वहाँ किस लिए ने ले जाता है। बद मतलब कहो बताओ। अहम भक्षणार्थ घृतम दधि न नयामि। अहम मैं, भक्षणार्थ मतलब खाने के लिए, घृतम घी, दधि, दही, न और नयामि ले जाता हूँ। मैं खाने के लिए घी और दही ले जाता हूँ। यदि त्वं सूपम इच्छसि तर्हि गृहाम। यदि तुम, यदि मतलब अगर, त्वं मतलब तुम, अगर तुम सूपम दाल इच्छसि चाहते हो, तर्हि तो गृह मतलब लो, अगर तुम दाल चाहते हो लेना तभी लो। सा बहु व्यंजनम भक्ष्यति तत् ना वरम। सा वह, बहु मतलब बहुत, व्यंजनम सब्जी, भक्ष्यति खाता है, वह बहुत सब्जी खाता है, तत् ना वरम ऐसा ना नहीं, वरम अच्छा, ऐसा अच्छा नहीं है। वद त्वं कुत्र गच्छसि, वद कहो, तुम, तुम कुत्र क्या, गच्छसि कुत्र वाली सॉरी कुत्र मतलब कहाँ, गच्छसि जाते हो, बोलो तुम कहाँ जाते हो।